किस दिन आखरी एपिसोड शूट करेंगे आईशा और नील भट गुम है किसी के प्यार में जो लीप आने वाला है उसे लेकर आप बड़ी खबर सामने आ रही है कि अब आखरी एपिसोड जल्द ही शूट करेंगे आईशा और नील भट वेल जैसा कि आपसोग जानते ही है कि स्टार प्लस के सुपर डूपर हिट शूट गुम है किसी के प्यार में की कहानी काफे ज़दा चेंज होने वाली है लीप आने वाला है और लीप के बाद जो है वो हर्शद अरोरा और उसी के साथ ही साथ साथ साई विराठ ये सभी दुदो माताते है आखिर किस दिन चुट करने है य्णिकी नील आयशा जो है उनका आखरी शूट जो है वो कब होने वाला इसकी पूरी डीटेल आपको देते हैं sources की माने तो जल्द ही आयशा नील अपना आखरी एपसोड शूट करने वाले हैं और उसके बाद शूमें लीप आ जाएगा sources की माने तो पंधरा जून को आखरी एपसोड जो है ये लोग शूट करने वाले है आयशा और नील हलाकि इसके बारे में अभी कुछ official confirmation नहीं है लेकिन फिलहाल तो यही माना जा रहा है कि 15 जून को आखरी एपिसोड जो है शूट होगा लीप के पहले का हलाकि इसमें डेट्स जो है वो कुछ आगे पीछे हो सकती है और इसके बाद कहानी जो है वो वीनू और सवी के आसपास घूंती नज़र आएगी और इसी के साथ साथ जो है फैंस अब यह जानना चाहते हैं कि आखर उसके बाद होगा क्या विल्सोर्सेस की माने तो आईशा की जो है वो फिर से वापसी हो सकती है कैसे होगी यह देखना बहर दिल्चस्प होगा और इसी के साथ ही साथ जो कहानी है वो काफी दिल्चस्प हो सकती है हाला कि फैंस जो है वो इस बात को लेकर काफी जादा नाराज है क्योंकि वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहते थे फैंस जो है वो लगातार साई और विराट की कहानी देखना चाहते थे साई और विराट की स्टोरी को आगे बढ़ते हुई देखना चाहते थे लेगन ऐसा नहीं हुआ और यहाँ पर अब कहानी पूरी तरीके से पलट चुकी है कहानी में लीप आने वाला है और इसी के साथ साथ सत्या भी शो को अलविदा कहने वाले हैं और कब ये शूट होगा तो माला जारा है कि 15 जून को आखरी एपिसोड जो है वो शूट किया जाएगा और फिर कहानी वीनू और सभी के आज पास आप सब को नज़राने वाली है हाला कि फैंस जो हैं वो इस बात को बिल्कुल भी एकसेप्ट नहीं कर पा रहे हैं कि शो में लीप आये और इस तरीके से सुचुएशन हो जाए और आईशा और नील ये शो छोड़े क्योंकि फैंस हमेशा से ही चाह रहे थे कि ये सत्या को बीच में क्यों लाया गया सई और विराट की कहानी को क्यों नहीं चलने दिया गया तो ये कई सारे सवाल थे जो लगातार पैंस मेकर से पूछ रहे थे ऐसे में अब कहानी जो है इस तरीके से होने वाली है तो उनका गुस्सा भी लगातार जारी है और वो लगातार यहीं कह रहे हैं कि ऐसा क्यूं हो रहा है और अगर ऐसा हुआ तो शो वो लोग नहीं देखेंगे क्योंकि जिस तरीके से सई और विराट की कहानी को आगे बढ़ना चाहिए था उस तरीके से नहीं बढ़ रहा है बहुत वक्त से फैंस लगातार सई और विराट को साथ देखना चाहते थे वैसे ये भी बात सच है कि लीव से पहले पहले सई और विराट का इंटरेंस लव आप सब को देखने को जरूर मिलने वाला है क्योंकि सिचुएशन अब कुछ ऐसी ही हो गई है आप देख सकते हैं आपर सत्या का जो है वो आक्सिडेंट हो गया है और एकसिडेंट के बाद सत्या का क्या होगा ये देखने वाली बात होगी इसी के साथ साथ सही वो वापस विराट के पास लोटेगी और इसके बाद जो है दोनों के बीच बहुत इंटरेंस लव देखने को मिलेगा फिलाल देखना दिल्चस्प होगा कि अब आगे जो है कहानी कैसे बढ़ती है और शूट जो है माला जा रहा है कि 15 जूर को आखरी एपिसोड शूट होगा लीप से पहले जिसके बाद आप सब को नहीं दिखेंगे नील और आईशा फिलाल आप सब क्या कहेंगे इस पर आप हमें कॉमेंट के ज़रूर रताएगा इस वीडियो मस इतना ही टीवी एंड बॉलिवूड से रिलेटेट खबर के लिए फिल्म भीड सब्सक्राइब करें और अगरे वीडियो आप फेस्बूक पर देख रहे हैं तो मारी फेस्बूक को फालू करें